ओके, तो हम लोगों को आज का क्लास में क्या पढ़ना है, सबसे पहले तो उसी जो हम लोग घड़ी सीखे थे उसको पहले स्टॉप करना, एक आवर्स को इंक्रीमेंट करना, डिक्रीमेंट करना, तब ना अच्छा प्रोजेक्ट बनेगा। क्योंकि हम लोग टाइम तो जब भी स्टार्ट करेंगे वो जीरो जीरो से स्टार्ट हो जाएगा, तो फालतू का मिनट को भी सेम, मिनट को प्लस प्लस करना और मिनट को डिक्रीमेंट करना। ओके, तो चलो हम लोग एक काम करते हैं, उसी प्रोजेक्ट में इनकर कैड में ओपन करते हैं। ये सिमुलेटर से बहुत ही आसान हो जाता है समझना, तो प्रैक्टिकली हर बार हर प्रोजेक्ट को करना टाइम टेकिंग है बेकार का। ओके, चलिए, तो हम लोगों के पास एक बटन डाला हुआ है, ऐसे ही हमको बस तीन गो बटन पकड़ लेना है, एक दो तीन। तीन गो के संग मुझे तीन गो रजिस्टर भी चाहिए, तीन गो के लिए मुझे तीन गो रजिस्टर भी चाहिए। ओके, सबका वीसीसी पाँच वोल्ट भैया, हाँ सबका वीसीसी पाँच वोल्ट लिया नहीं है अभी भी, हाँ ले लिया। और सबका ये टर्मिनल यहाँ से थोड़ा सुंदर से बस सजा दीजिए अपना, दिख नहीं रहा है क्या? ओ ठीक है, ठीक है। तो हमारे पास दोनों का दोनों हो गया। अब बस मुझे ग्राउंड, तो इसका ग्राउंड, इसका ग्राउंड, इसका ग्राउंड, सबको बस कलर चेंज कर लीजिए, ब्लैक कलर, ब्लैक कलर, सबको ब्लैक कलर। तो ग्राउंड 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 कॉमन हो गया। बस हम मेरा प्रोग्राम खाली लिखने का दे रहे हैं, ठीक है। तो लास्ट क्लास में मैंने एक स्विच किसमें डाला था, आठ नंबर में। चलो दूसरे स्विच को भी डाल देते हैं नौ नंबर में। कलर खाली चेंज कर लीजिए। चलो भाई ग्रीन बेकार लगता है, सब तो एक ही, चलो ब्लू ठीक है।
उसके बाद कोई भी एगो तो एक को स्टॉप करने के लिए, एक को मैं इंक्रीमेंट के लिए, एक को डिक्रीमेंट के लिए, ठीक है? क्लियर? लॉजिक कैसे काम चलेगा कि घड़ी पहले से चलते रहेगा, जब मैं ये बटन दबाऊँगा तो घड़ी स्टॉप भी होगा, आवर मोड में भी चला जाएगा। अब जब मैं ये दबाऊँगा तो आवर इंक्रीमेंट, ये दबाऊँगा तो आवर डिक्रीमेंट। तो हम लोग का ये कोडिंग करना है। चलिए हार्डवेयर तो मेरा कंप्लीट हो चुका है, अब जो है कोडिंग का कमाल। कोडिंग का भी अगर आपको पिछले दिन पता होगा तो मैं आठ नंबर एक गो स्विच लिया था, आज कठो स्विच लेना होगा, तीन गो स्विच, आठ नंबर, नौ नंबर और दस नंबर, ठीक। कोडिंग में ये फालतू का डिजिटल क्लॉक और सेट गोई दिखते रहेगा, कोई उसका काम नहीं है, ठीक है। मेरा मेन है ये लॉजिक कि पहले से घड़ी चलते रहेगा चलते रहेगा एक एक सेकंड के बाद बाद। जैसे मैं इफ अगर डिजिटल, नजर हटाना मत बस, डिजिटल रीड आठ number pin is equal equals to low, जैसे मैं आठ नंबर पिन को दबाऊँगा तो एक स्टॉप नाम का फंक्शन कॉल होगा। तो स्टॉप वन कर दीजिए, कहेंगे प्री डिफाइंड फंक्शन होता है। तो स्टॉप वन नाम का एक फंक्शन कॉल होगा जो क्या करने वाला है, घड़ी को रोक देने वाला है, घड़ी बंद हो जाएगा पूरा, ठीक है। तो घड़ी बंद हो जाएगा। चलो अब कोड में लिखना है, तो वॉइड स्टॉप वन नाम का एक फंक्शन बनाना है जो घड़ी को बंद कर देगा। बोला कि घड़ी बंद मतलब ध्यान से कैसे कैसे होगा, तो जब भी मैं बटन दबाऊँगा और जब तक मैं बटन दबाऊँगा ध्यान से कुछ मत करो, और जब मैं बटन रिलीज करूँगा, रिलीज करूँगा मतलब हाई, तो भी कुछ मत करो, अब घड़ी बंद ही रहेगा, कोड हो गया। जब मैं बटन दबाऊँगा तो स्टॉप फंक्शन कॉल होगा, और जब तक बटन दबा के रखूँगा तब भी कुछ नहीं होगा, और रिलीज करूँगा तब भी कुछ नहीं होगा, मैंने घड़ी बंद है। तो अभी किस अवस्था में है, इस कोड में के अंदर फंसा हुआ है, ठीक है। इफ अगर, अगर डिजिटल रीड, डिजिटल नजर हटाना मत, डिजिटल, डिजिटल रीड नौ number pin is equal equals to low, अगर मैं नौ नंबर पिन दबाया तो क्या होगा, आवर प्लस प्लस होगा, ठीक है, आवर प्लस प्लस होगा, आवर ग्लोबल वेरिएबल है, आराम से काम करेगा, तो आवर प्लस प्लस होगा। लेकिन दिक्कत ये है एक एक सेकंड के बाद बाद ऑटोमेटिकली इंक्रीमेंट करते जाएगा, ठीक है। अच्छा, लेकिन हमको ये जो कोड है, जो दिखाने वाला कोड, ये तो मुझे चाहिए, इस कोड को भी कट कर लीजिए, एक अलग से फंक्शन में डाल दीजिए। इससे क्या होगा दिखाते हैं, तो मैं दोबारा कोड नहीं लिखना पड़ेगा। तो वॉइड डिस्प्ले, ये बार बार मेरा कोड एग्जीक्यूट नहीं करना होगा। तो जब मेरा घड़ी चल रहा है तब भी घड़ी दिख रहा है, एक एक सेकंड के बाद अपडेट होते जा रहा, होते जा रहा, होते जा रहा, खाली समझने का देर है, मैंने खाली फंक्शन से कोड तो कर रहे हैं। तो इससे क्या, घड़ी जब बंद भी रहेगा तो भी क्या होगा जी, बस एक सेकंड के बाद, एक सेकंड के बाद भी नहीं, डिस्प्ले फंक्शन को कॉल कर दीजिए। इससे क्या होगा, घड़ी रुका हुआ है लेकिन इंक्रीमेंट होते हुए दिखेगा जरूर, ठीक है। और अगर 10 नंबर पिन, अगर 10 नंबर बटन प्रेस कर दिए तो आवर माइनस माइनस वो भी डिस्प्ले होते रहेगा। तो घड़ी तो मेरा बन गया, गलती कहाँ पे है कि 24, 25, 26, 27 सब होते रहेगा क्योंकि कोड में लिमिट नहीं डाला हुआ है। तो इफ अगर आवर का वैल्यू लेस देन 23 है, माने 22 तक, तो वो प्लस प्लस होगा, 23 बजेगा। लेकिन अगर एक बार 23 हो गया तो आवर अगेन बिकम्स जीरो, माने 23 के बाद फिर से जीरो, माने 22 माने 20 समझ लीजिए, 20 क्या 23 से छोटा है तो हाँ प्लस प्लस 21, 21 क्या 23 से छोटा है हाँ 22, 22 क्या 23 से छोटा है तो हाँ 23, 23 क्या 23 से छोटा है तो नो, तो जीरो, क्योंकि 24 तो बचता नहीं है कभी भी। हम लोग का घड़ी
Less than
তাহলে চব্বিশ হয়ে যাবে, চব্বিশ বেজে যাবে, তেইশ তো দেখাবে এটাতে। বাইশ যখন বাজছিল তো বাইশ কি তেইশ থেকে ছোট, তো ইয়েস, তো প্লাস প্লাস, তো তেইশ হলো তো। বাইশ সঙ্গে চেকিং করবে তো ইনক্রিমেন্ট হবে, তো তেইশ তো দেখাবে। তেইশ কি করে দেখাবে দেখো, চেকিং হবে বাইশের সঙ্গে, কি বাইশ কি তেইশ থেকে ছোট, হ্যাঁ, তো কি হবে তারপর, তো কত হলো,
কিন্তু এখানে লেস দেন টোয়েন্টি থ্রি।
তো প্লাস প্লাস হলো তো, বাইশের সঙ্গে টেস্টিংটা হলো, কথাটা বোঝো, পিকচারটা ভালো করে বোঝো।
আমার কথা হচ্ছে আওয়ারের ভ্যালু তুমি বাইশ দিলে যদি আওয়ারের ভ্যালু লেস দেন তেইশ, অবভিয়াসলি ট্রু তো আছে, আওয়ার প্লাস প্লাস তো কত হবে? তেইশ বাজবে। এলস তো ছেড়ে দাও, এলস পরে দেখা দেখা যাচ্ছে, এলসের কথা আমি পরে করছি। তেইশ তো বাজলো, জানি কি আমি ইফ যখন কাজ করে তো এলস কাজ করে না, তো কোড তো এখানেই আসবে। তো যখন দেখাবে তাহলে কি দেখাবে? তো তোমাদের তেইশ দেখাবে, কেন কি বাইশের সঙ্গে টেস্ট করে ও তেইশ হয়ে গেছে, জিরো হয়নি। আর অ্যাট এ টাইম কোনো একটাই কোড এক্সিকিউট করবে। যদি এটাও ইফ তে থাকতো তাহলে তোমার জিরো হয়ে যেত। এটা এলসে দেওয়া আছে এই জন্য কাজ করবে না, মানে বুঝো এটা যদি এই কোডটা আমি ইফ এটাও ইফ দিয়ে দিতাম তাহলে ফলস খেয়ে যেতাম। তো আমাদের এলস আছে, তো এট এ টাইম কোনো একটাই কোড এক্সিকিউট করবে। अगर और मगर वाला সিস্টেম, अगर এটা হচ্ছে তাহলে ওটা হবে না, ঠিক আছে? ओके, तो चलिए घड़ी दिखेगा भी, प्लस सेम चीज तो घटते समय भी इफ अगर our greater than zero तो माइनस माइनस होगा, तो तेईस बज रहा है तो बाईस होगा, बाईस तेईस, वन क्या ग्रेटर देन जीरो है? यस, जीरो, जीरो बजेगा। जीरो का ग्रेटर देन जीरो है तो बोला नो, तो फिर से क्या बजेगा? फिर से तेईस बज जाएगा, तो उल्टा घूमेगा कोड। हम लोग पंखा उंखा नहीं देखते हैं, घुमाते घुमाते पता चला कि एक ज़्यादा गिर, गिर तो हम लोग ऐसे वाला कोशिश करते हैं, ठीक है। मैंने मान लीजिए एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर पंखा का रेगुलेटर, तो पांच नंबर के बाद जीरो पे फिर से चला जाता है, तो हम लोग फिर से मोड़ने का कोशिश नहीं करते, कौन मेहनत करेगा उतना, ठीक है, तो बैक कर देते हैं। तो वो बटन तो रहना चाहिए ना, इसलिए वो दस नंबर पिन में कि अगर पहले से जीरो पे है तो अगर माइनस माइनस प्रेस करेंगे तो फिर से तेईस पे चला जाएगा। বুঝতে পারছো? ऐसे सी जितना भी पढ़ लो ऐसा कोडिंग नहीं कर पाओगे। कॉलेज में तो इतना दिन से सी पढ़ते होगे, ये इमेजिनेशन का पूरा खेल है। आपका घड़ी चल रहा है, घड़ी का प्रोग्रामिंग आपको लिखना है, रियल टाइम घड़ी, वो भी, और डेमो भी नहीं है कि भाई कॉलेज का प्रोजेक्ट है वो भी लाइब्रेरी फाइल है उसी से चल रहा। तो ये पूरा से खुद से कोडिंग करना है, प्लस सेम चीज़ फिर से वापस नजर हटाना मत, फिर से वापस जब मैं फिर से प्रेस करूंगा कौन सा बटन, आठ नंबर बटन, तो कुछ नहीं होगा। जब मैं फिर से रिलीज करूंगा तो फिर से अगर नौ नंबर बटन दबाया तो मिनट, तो मिनट अगर फिफ्टी नाइन से छोटा होगा तो मिनट प्लस प्लस, नहीं तो minute becomes zero, minute becomes zero. और घटते समय भी अगर मिनट ग्रेटर देन ज़ीरो तो मिनट माइनस माइनस, ठीक है, नहीं तो minute is equals to fifty nine. Code समझ में आया? अभी भी कोड फिर से वापस समझिए। आपका घड़ी चल रहा था, आप यहीं तक कोड समझिएगा, आपका दिमाग यहाँ तक पिछले दिन समझ चुका है कि घड़ी बस आप आज फ़ंक्शन से कर दिए हैं, बस इतना ही चेंजेस किए हैं। तो आपका घड़ी चल रहा है, ठीक है, आपका घड़ी चल रहा है नॉर्मली। जैसे मैं आठ नंबर बटन दबाऊँगा तो स्टॉप होगा, स्टॉप होगा मतलब यहाँ पे जब तक बटन दबा के रखूँगा तब भी स्टॉप रहेगा, जब रिलीज़ करूँगा तो आवर मोड में चला गया। तो अगर मैं नौ नंबर दबाऊँगा तो आवर इंक्रीमेंट इंक्रीमेंट होगा, दस नंबर तो आवर डिक्रीमेंट होगा। फिर से जब मैं प्रेस करूँगा आठ नंबर फ़र्स्ट वाला तो फिर से कुछ नहीं होगा, जब रिलीज़ करूँगा तो मिनट मोड में चला गया। फिर से जब मैं प्रेस करूँगा कुछ नहीं होगा, जब रिलीज़ करूँगा बोला सेकंड मोड में जाना ज़रूरी है, बोला ना, तो सेकंड कौन देखता है, थोड़ा मोड़ा गड़बड़ी भी होगा तो कौन इतना मेहनत करेगा। तो वापस कहाँ जाएगा जी, वापस back to the back to start, not hour कैसे, लूप थोड़ी ना है, फ़ंक्शन है। तो वापस जहाँ से हम कॉल किए थे यहाँ पे इस लाइन के एकदम नेक्स्ट लाइन में, जब मैं बटन दबाया था तो फ़ंक्शन कॉल हुआ, तो जब घूम के आएगा तो जहाँ से फ़ंक्शन कॉल होता है वहीं पे घूम के आता है वापस उसके नेक्स्ट लाइन में। तो कोड यहाँ से कहाँ जाएगा जी, फिर से घड़ी चलना स्टार्ट हो जाएगा। एक बार देखना चाहते हैं, चलो देखते हैं। आज हम लोग का घड़ी पूरा एकदम ओरिजिनल घड़ी बन गया। देखिए घड़ी चल रहा था, चलने दीजिए। जब मैं बटन दबाऊँगा स्टॉप है, जब मैं रिलीज़ करूँगा तब भी स्टॉप ही रहेगा। फर्स्ट वाला कोड बोला ओके, अगर मैं इसको इंक्रीमेंट करूँगा, देखिए कितना अच्छा है, एक दबा के रखेंगे वो एक एक करके इंक्रीमेंट होते रहेगा। ऐसे अभी बज कितना रहा है, चलिए मैं तेरह बजा, तेरह बज रहा, कितना पंद्रह बज रहा, ओके पंद्रह बजा देते हैं, चलिए पंद्रह बज गया, पंद्रह बज के पैंतालीस मिनट, बाप रे बाप। फिर से दबाऊँगा कुछ नहीं होगा, फिर से जब रिलीज़ करूँगा तो कहाँ पे जाएगा, मिनट मोड में। ये तो ज़्यादा मेहनत पड़ेगा, उल्टा वाला करते हैं, कौन मेहनत करेगा, साठ से जल्दी पंद्रह उधर मिलेगा, है ना। प्रोग्रामिंग देखिए, जो लोग घड़ी बनाता है वो छोटा वाला, भले सौ रुपये में बेचता हो, कितना टफ कोड होता है। आप लोग ऐसे अभी तक फेंक देते थे, अब से मत फेंकिएगा। अब जब मैं बटन प्रेस करूँगा तो फिर से कुछ नहीं होगा, रिलीज़ करूँगा तो फिर से गाड़ी चालू हो गया। समझे? ये है रियल टाइम क्लॉक।
अच्छा एक
হ্যাঁ। আরে বাবা রে! হুম। যদি আমরা চাই তাহলে তোমাকে না সব জায়গা চেঞ্জ করতে হবে। মানে প্রবলেম আছে যেখানে যেখানে আমি চব্বিশ দিয়েছি সব জায়গায় এক এক করে कंडीशन ढोकाते হবে। ओके, बनाने को तो बना सकते हैं, ठीक है, तो ए एम पी एम लिखना पड़ेगा लास्ट में, ठीक है, तो वो तो मेहनत पड़ जाएगा, छोड़िए, ठीक है। रेलवे वाला, रेलवे वाला सिस्टम। आज हम लोग का स्टार्ट क्या होने वाला है, आज हम लोग का फिर से जब ये कंप्लीट हो गया तो सबसे पहले आएगा keypad interfacing, keypad interface, interface, keypad interface. क्यों? क्योंकि हम लोग अभी तक इनपुट लेना नहीं सीखे हैं कि मान लीजिए मुझे, अ, इतनी बार तक काउंटिंग चाहिए तो वो कैसे, हम लोग तो प्रोग्रामिंग में लिख दे रहे तो वो स्टैटिक हो जा रहा। जो आप बोल रहे हो कि बारह घंटा वाला फॉर्मेट छोड़िए, मतलब हम चाहते हैं बारह घंटा के बाद ही घुमा दें, खाली आवर का तो मोड ही खाली change, A M P M तो बाद में हम सोचेंगे, है ना। तो दो वेरिएबल बना देंगे। अगर इसमें क्या करना है तो अगर मुझे कीपैड इंटरफेस में पहले तो कीपैड दिखता कैसा है, मतलब कीपैड दिखता कैसा है, इसी में चलिए तो ठीक है, इंटर में नया प्रोजेक्ट एक बनाते हैं, कीपैड जी, क्रिएट सर्किट, ठीक है। कीपैड दिखता कैसा है जी, कीपैड, कीबोर्ड नहीं कीपैड, मतलब ऐसा दिखता है, ठीक है, काफी, ठीक है। और क्या चाहिए मुझे, एक आर्डिनो चाहिए, एक आर्डिनो चाहिए, घुमा दीजिए जी, काफ़ी है, दोनों बहुत बड़ा बड़ा है। अब मुझे यहाँ पे रखते हैं, कौन सा मेहनत करना है। अब एलसीडी, दिक्कत कहाँ पे है कि इसमें तार कितने हैं, तो रो चार ठो रो चार ठो कॉलम, ठीक है। तो इसमें मैंने टोटली आठ पिन, तो अगर ये आठ पिन ले लेगा और एलसीडी आठ पिन ले लेगा तो, तो पिन खत्म है कि नहीं। तो अब क्या करना होगा, इधर आपको एलसीडी लेना है, एलसीडी लेना है, लेकिन हम लोगों को आई टू सी वाला, बोला इससे इससे क्या बेनिफिट होगा, एलसीडी लेना है लेकिन हमको कौन सा वाला लेना है, आई टू सी वाला।
इसका बेनिफिट है कि आपको 16 पिन कनेक्ट करने का ज़रूरत नहीं है, सिर्फ चार पिन से ही काम हो जाएगा, ये बेनिफिट है। तो ठीक है, थोड़ा महंगा मिलता है, कितना शायद सत्तर रुपया अस्सी रुपया ज़्यादा डिफरेंस है, लेकिन आपका पिन तो बचेगा आर्डिनो का। आपको आर्डिनो कहाँ पाँच सौ सात सौ लग जाएगा, तो उससे तो अच्छा है ना कि आपको अगर पिन नंबर ज़्यादा चाहिए तो आपको क्या करना है, तुरंत एलसीडी को आई तो ग्राउंड तो ग्राउंड से कनेक्ट होगा ही। কিছু না কিছু না, শুধু পিছনে পিছনে শুধু নর্মাল সিক্সটিন ক্রস টু এলসিডি তুমি নিয়ে নাও, এটাই সেমই জিনিস তুমি নিয়ে নাও। তার পিছনে আই টু সি মডিউলটা এক্সট্রা কিনে লাগিয়ে দিতে হয়, সোল্ডারিং করে দিতে হয়, তাহলে শুধু চারটে পিন থেকে যাবে তোমার কাছে। ওকে, মানে ও ভিতরে কোডিংটা চেঞ্জ হবে, কোডিং লাইব্রেরি চেঞ্জ হয়ে যাবে, বাস আর কিছু না। ওকে চলো তো গ্রাউন্ড গ্রাউন্ড ভিসিসি ভিসিসি, চলো ভাই ভিসিসি ভিসিসি, তো ভিসিসি প্রবলেম তো এটাই কি এত ঘোরাবো কি করে, यहाँ से मत घुमाइए। এসডিএ এসসিএল, এই দুটোকে পিনকে এসডিএ এসসিএল বলা হয়। এসডিএ কে এসডিএ এর সঙ্গে আমার পিনটা একটাও ইউজই হয়নি অ্যাকচুয়ালি, দেখো একটাও ডিজিটাল পিন ইউজই হলো না, আমার সবই পিন বেঁচে গেল। একটাও পিন তো ইউজ হয়নি, খুব ভালো। আমাদের শুধু এলসিডির এবার পিনটা রিলেট পিনটা কি নাম, কিপ্যাড, সরি কিপ্যাডের পিনটা বেঁচে আছে, তাহলে ঠিক আছে। তো এটাকে কোনটা দিয়ে, তো তোমার ইচ্ছা, আমরা কি কি ইউজ করব, তো একটা টু নম্বর পিন, শুরু তো টু নম্বর থেকেই করব, তারপর থ্রি নম্বর পিন, থ্রি ফোর। মোবাইল মোবাইল সব এইরকমই কাজ করতে। আগে নোকিয়া ফোকিয়া ফোনের যত মোবাইল সব কিপ্যাড ওয়ালা ফোন যেত, সব একই logic, same program same logic.
Enough. Last. तो फर्स्ट कीपैड इंटरफेसिंग আমি फट করে कनेक्ट করে দিলাম सब। ओके, ये अंदर में होता क्या है? अंदर में ज़्यादा कुछ है नहीं, इसके अंदर कुछ नहीं है, स्विच है, स्विच है बस और कुछ नहीं है। वही स्विच जो हम लोग अभी स्विच से हम जो इनपुट ले रहे थे वही स्विच तो है, ठीक है। दिक्कत है कि सर सीरियल में, सीरीज में कनेक्टेड है या पैरेलल में कनेक्टेड है। अब अगर आप सीरीज में कनेक्ट करने का सोचते हो तो आपको पता है कि चारों स्विच एक बार में दबाना पड़ेगा। जैसे आप लोग नया नया लैपटॉप देखते हो पहली बार, तो लोग ऐसे प्रेस करते हैं, मैंने खुशी से, इतना खुशी होता है ना भाई, जैसे पियानो बजा रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे ही यहाँ पे भी चारों बटन प्रेस करना पड़ेगा तब जाके करना होगा। बोला अगर ठीक है सीरीज तो पहले नहीं है, अगर पैरेलल कनेक्ट कर दिए तो पैरेलल कनेक्ट कर दिए, बोला कि कोई भी बटन दबाइए सब में काम एक ही करेगा, ये भी प्रॉब्लम है। बोला तब कैसा कनेक्शन है ये, ना ही सीरीज है ना ही पैरेलल है, इसको बोलते हैं मैट्रिक्स कनेक्शन, ठीक है। मतलब मैट्रिक्स कनेक्शन जैसे ऑलरेडी हम लोग सेवन सेगमेंट में समझे थे, ठीक है, कि सेवन सेगमेंट में क्या सिखाए थे आप लोगों को कि एलईडी को सिर्फ पावर दे देने से नहीं जलता, ग्राउंड भी करना पड़ता है, ठीक है ना। तो ग्राउंड, अगर मैं इसको ग्राउंड करूंगा तो ये जलेगा और इसको ग्राउंड करूंगा तो ये जलेगा, क्योंकि वो तो पोटेंशियल डिफरेंस पे ग्लो करेगा, जिसको अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस मिलेगा सिर्फ वही एलईडी ग्लो करेगा, वरना नहीं ग्लो करेगा, है कि नहीं। तो यहाँ पे भी सेम, स्विच में भी सेम ही है मैट्रिक्स कनेक्शन। इसका कनेक्शन कैसा होता है दिखाते हैं, ऐसा कनेक्शन होता है। तो अगर आपके पास 16 कीपैड है, 16 स्विच है, पहले 16 तो स्विच बना ही देते हैं। फोन में भी सेम सिस्टम, पूरा फोन, ठीक है। अगर रो ऐसे कनेक्टेड है।
कॉलम ऐसे कनेक्टेड है। इसको बोलते हैं मैट्रिक्स कनेक्शन। सारे कॉलम को पहले ऐसे कनेक्ट कर लीजिए और सारे रो को, ताकि कलर चेंज कर दे रहे हैं, ठीक है, सारे रो को ऐसे कनेक्ट कर दीजिए। तो अगर देखिए, अगर पॉजिटिव निगेटिव समझ के चलते हैं तो भी, तो अगर पॉजिटिव ऐसे कॉलम वाइज कनेक्टेड है तो निगेटिव रो वाइज कनेक्टेड होगा। यही है इसका कनेक्शन। बोला ओके सर, तो ये स्टिकर क्या फॉल्स चिपकाया हुआ है? बिल्कुल, ये स्टिकर फालतू है, मैंने इसका इसका कोई यूज ही नहीं है। ये वन दबाने से वन जाएगा ऐसा कुछ नहीं है। इसमें जो हम प्रोग्राम करेंगे वही जाएगा। मैंने एक्चुअली में सब में बटन ही है, कोडिंग हमारे ऊपर रहेगा कि हम वहाँ पे क्या दिखाना चाहते हैं। हम चाहते हैं इसको ए बी सी डी को हम प्लस माइनस कैलकुलेटर बनाना चाहते हैं, हैश को इक्वल्स टू के रूप में, तो हम जो कोडिंग करेंगे वही दिखेगा आपको। तो कैलकुलेटर भी बना सकते हैं, कैलकुलेटर के लिए भी मेरे पास एलसीडी रेडी है, कीपैड बेस्ड से हम कुछ भी बनवा सकते हैं। बोला ओके। कोडिंग काम कैसे करता है? बहुत ही सिंपल है कि एल्गोरिदम से। तो एल्गोरिदम नंबर वन, तो स्टेप वन, स्टेप वन बोला सारे रो को, सारे रो को स्टेप नंबर वन, ये आपको करना नहीं है, ये सब तो सब प्रीडिफाइंड फंक्शन में मौजूद है, इसलिए आपको समझ में नहीं आएगा, तो तो रट्टा मारना हो जाएगा। तो सारे रो को वन और सारे कॉलम को जीरो, पहला स्टेप यही कहता है कि सारे रो को वन कर लीजिए और सारे कॉलम को जीरो कर लीजिए, पहला स्टेप कंप्लीट, ठीक है। बोला ओके, अब क्या करना है नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या करना है कि मैं कोई भी बटन, रैंडम बटन दबाते हैं, चलिए मैं इस बटन को दबाता हूँ, ये वाला बटन, ठीक है। तो जैसे बटन दबाएंगे तो ये क्या होगा, इसको जीरो कर देगा और किसी को जीरो नहीं करेगा, सिर्फ उसी पिन को जीरो करेगा क्योंकि ये ज्वाइंट हो जाएगा, ठीक ना। बोला लेकिन हमको ये पता नहीं चलेगा कि मैंने कौन सा बटन दबाया, क्योंकि मैं जब इस बटन को भी दबाता तो इसी पिन को जीरो करता, इस बटन को भी दबाता तो इसी पिन को, इस बटन को भी दबाता तो इसी पिन को, मतलब लेकिन इतना है कि 16 में से चार ही बटन में से कोई दबा है। तो सबसे पहले हमको ये पता चल गया कि इन चारों में से कोई ना कोई दबा हुआ है, तो 16 से कम तो हुआ, जहां पे 16 पिन था वहां पे हम लोग चार पिन कर लिए। बोला ओके।
ठीक है, क्लियर? ठीक है, ये ज़ीरो हो गया। तो स्टेप नंबर वन यही था इफ़ अगर R R one is equal equal to zero मतलब row one row one function call होगा। Else row two row else row three S else row four ठीक है, ये पहला स्टेप यही है, सिर्फ़ आपको, ठीक है एल्सिफ एल्सिफ कर करके लिखना है coding. R two is equal equal to zero then row two function call होगा। फ़ंक्शन कॉल होगा मतलब मेरा सब फ़ंक्शन से बनाना है, रो थ्री रो फोर। अब मैं क्या दिखाना चाहता हूँ अभी बात ही नहीं है यहाँ पे, रो फोर फ़ंक्शन कॉल होगा। क्लियर? इतना तो एश्योर्ड है कि चार में से कोई ना कोई दबा हुआ है। मतलब ठीक है, algorithm number two, algorithm number two बोलता है, तो स्टेप टू एल्गोरिथम क्या लिखना सही है, स्टेप टू उसी अवस्था में आपको क्या करना है, सारे रो को ज़ीरो कर देना है, जैसे अवस्था में है अभी। ये किसके अंदर का कोड लिखना है, रो के अंदर, कोई भी रो हो तो कोई भी रो सबके अंदर एक ही कोड लिखना है। तो उसी अवस्था में सारे रो को ज़ीरो कर देना है और सारे कॉलम को वन कर देना है, उल्टा। मतलब उसी अवस्था में मतलब मैं चार गो खाली स्विच का अवस्था बता रहा हूँ, जहाँ पे ऐसे कनेक्टेड था और ऐसे कनेक्टेड था, ठीक है। तो मैंने इस बार कोड क्या हो गया, वही ज़ीरो हो गया और ये सब वन हो गया। और मैंने कौन सा बटन दबाया था, सेकंड वाला। तो जैसे मैं बटन तो दबाया, तो अभी तो छोड़ा था नहीं, रिलीज तो नहीं किया हूँ, तो यहाँ पे कोड में if C one is equal equal to zero, तो मैंने पहला तो मतलब पक्का है कि फोर प्रेस हुआ है, क्योंकि अगर मैं इस इस कैलकुलेटर को अगर वन टू थ्री फोर सोच के चलो चलो, ये बटन वन के लिए है, ये टू के लिए, ये थ्री के लिए, ये फोर के लिए, फाइव के लिए, सिक्स के लिए, सेवन के लिए, एट के लिए, नाइन के लिए, ये ए के लिए, बी के लिए जो था, तो ये मैं जो लिखूँगा वही प्रिंट होगा। समझे जी? अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ डॉट तो डॉट का काम करेगा, यहाँ पे लिख दूँ इक्वल्स टू, इक्वल्स टू का काम करेगा, ज़ीरो। तो मेरे कोड में यही है कि एक बार रो को ज़ीरो करना है, एक बार कॉलम को ज़ीरो करना है, बस एलसी एलसिफ करके आपको कोडिंग तो आगे C two is equal equal to zero तो ये पक्का है। प्लस सर ये सब करना पड़ेगा, सब प्री डिफाइंड फ़ंक्शन है। कुछ आपको समझ में नहीं आएगा अंदर में क्या हो रहा तो वो तो सब फ़ंक्शन कर देगा। जैसे एलसीडी हम लोगों को नहीं समझ में आया कि कौन से रो का क्या एड्रेस होता है वगैरह वगैरह, लिखने का तरीका भी बहुत ईजी है। तो वैसे ही इसका भी बोला ओके तो हम लोगों को कोडिंग अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हमको आई टू सी लेके पहले हमको समझना है, पहले पावर देके देखते हैं। पावर तो दिख ही नहीं रहा है, बड़ा झमेला है इसका। इसका प्रॉब्लम यही है कि वो उसकी तरह नहीं है कि एलसीडी में पावर दिखेगा, मतलब इसका भी प्री डिफाइंड फ़ंक्शन उसका भी है। मतलब इसमें आपको वो, क्योंकि हम लोग तो सोलह नंबर पंद्रह नंबर का कुछ किए ही नहीं है, तो वो कहाँ से पावर दिखेगा, ना ही कंट्रास्ट पिन को कंट्रोल कर रहे हैं, सब तो वो आई टू सी के अंदर है, सब तो आई टू सी के अंदर है, है ना। तो कोडिंग में सबसे पहले जाना है, कोडिंग में, जी हाँ, तो ये सब कोड हटाते हैं या कोड रहने दीजिए, मुझे क्या है। तो दो को मुझे लाइब्रेरी चाहिए, एक है हैश इंक्लूड, लेकिन ऑनलाइन में कंपाइल नहीं होता, ये बहुत प्रॉब्लम है, हम बाद में चेंज करेंगे, लेकिन आप लोगों को वही भेजेंगे। लिक्विड क्रिस्टल जब हार्डवेयर बनाइएगा तो आपका काम करेगा। Liquid crystal underscore I two C dot H, okay. Liquid crystal class का एक ऑब्जेक्ट बना लिए जिसको ज़ीरो, मतलब ये क्या कुछ पास नहीं करने का जरूरत है, कोई पिन कनेक्टेड भी नहीं है इसको, इसको तो सब S D A S C L लगा हुआ है। बोला ओके, तो एल सी डी को इनिशियलाइज कीजिए, L C D underscore initialize, ठीक है, एल सी डी अंडरस्कोर उसका बैकलाइट ऑन कीजिए, तो ये सब बस फ़ंक्शन सब है, तो बैकलाइट ऑन कीजिए, ऐसे ऐसा करके प्रीडिफाइंड सब फ़ंक्शंस है, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम है कि इसको कैसे काम करना है, तो लिक्विड हम तो लिक्विड क्रिस्टल का liquid crystal I to C, तो उसके लिए ठीक है ये चीज़ है, रुक जाइए, I two C with Arduino S D A and S C L pin, S C L pin. तो सबसे पहले मुझे एस सी एल पिन और एस डी ए पिन के संग कोई कनेक्शन हमारे पास जो है, कोई भी एक लिंक से हार्डवेयर में बस करने के लिए, तो सब ये सब जरूरत है, बोला ना, सिर्फ लिक्विड क्रिस्टल अंडरस्कोर ये, ठीक है। दूसरा वायर डॉट एच, ये किस लिए, सीरियल कम्युनिकेशन के लिए।
ठीक है तो ये मेरा सीरियल कम्युनिकेशन के लिए ये लगेगा, ये लाइब्रेरी का ज़रूरत पड़ेगा। तो लिक्विड क्रिस्टल फिर भी हम कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, क्योंकि स्पेलिंग थोड़ा मिस्टेक होने का चांस रहता है। लाइब्रेरी है सब, जो भी मिस हो गया तो दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। तीसरा ये, अब ये प्रॉब्लम है कि कब हम ये लगाते हैं, कब हम ये लगा, तो ये एड्रेस पिन है ज़ीरो क्रॉस टू सेवन, ठीक है। तो ये जब हम लोग ये पिन किससे कनेक्टेड होना चाहिए, ये पिन जब मेरा, ये देखिए सब कुछ काम कर रहा है, where L C D dot begin क्या होता है, ठीक है। तो ये ये बहुत कुछ प्रीडिफाइंड फंक्शन, यहाँ पे तो फंक्शन दिया ही नहीं है, सब तो इससे दिया है। विथ आर्डिनो हम लिखे हैं तब भी, ठीक है। How to change pin, इसमें तो इस पिन को यूज़ किया गया है। तो वायर डॉट एच लिक्विड, इधर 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 liquid crystal dot H wire dot begin, ठीक है, ठीक है। तो L C D dot initialize, underscore initialize नहीं है, एल सी डी डॉट इनिशियलाइज है। एल सी डी डॉट का बैकलाइट भी तो डॉट ही होगा। मतलब एक बार इतना ही करते हैं कम से कम, मतलब फिर भी नहीं काम किया, ठीक है, तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। हम एक काम करते हैं, एक थोड़ी देर के लिए हम कंट्रोल सी कंट्रोल we एक दूसरा भी सर्किट खोल लेते हैं साथ में, ठीक है। वहाँ पे कोड पहले से किया हुआ होगा, ठीक है। यहाँ पे हम प्रीडिफाइंड एलसीडी, इसमें क्या है कि हमको मेरा पहले से कनेक्शन किया हुआ रहेगा, पहले से कनेक्शन किया हुआ है, ठीक है। इसका कोड लिखा हुआ है क्या? इसका कोड भी लिखा हुआ है, तो ये कोड तो काम नहीं करेगा मुझे लगता है। ये तो कौन सा कोड है? ये तो पूरा वाला है, हाँ बेकार है, इसका नहीं, ये नहीं, हम लोग का आई टू सी वाला आ नहीं रहा है। चलिए देखते हैं, हाँ ये वाला है ना, इसका कोड देखते हैं। इस इसमें ऑनलाइन कंपाइलर में थोड़ा लाइब्रेरी अलग है, क्योंकि एडाफ्रूट लाइब्रेरी यूज़ होता है ऑनलाइन, लेकिन ऑफलाइन के लिए जो हम लोग पढ़ रहे हैं वही यूज़ होगा। तो अभी हम ऑनलाइन के खाली दिखाने के लिए यूज़ कर रहे हैं। ओ बाबा, कोड भी गायब हो गया। हमको एक बस कोड को कॉपी पेस्ट पहले मारना है। ना ना ना, सब तो रेडीमेड पाবে ना तुम्हें। तो ठीक है, चलिए। तो एडाफ्रूट लाइब्रेरी इसका ज़रूरत है? बोला ना, हमको सेकेंड ओकेंड कुछ नहीं चाहिए। हमको एडाफ्रूट लाइब्रेरी के अंदर ज़ीरो बस पास कराना है, उसको बिगिन करना है, उसमें मैसेज सेट कर्सर बैकलाइट, मतलब ये सब नहीं चाहिए मुझे, मुझे वो सब तो आता ही है कोड। तो सेट कर्सर मतलब ये सब का नाम पहले चेंज कीजिए, एलसीडी, एलसीडी, ये सब फालतू फालतू नाम से समझ में नहीं आएगा। तो ये बैकलाइट पहले ही ऑन कर लीजिए, ठीक है। तो एलसीडी डॉट सेट, ठीक है, बोला एक बार रन कराइए। यही प्रॉब्लम है, रखने से भी दिक्कत है। Code control A control C, मतलब इसको उड़ाइए पहले, इसको भी उड़ा दीजिए पहले, और कोड को हम लोग अपने अनुसार सेट कर लेते हैं। ये ऑनलाइन के लिए बस, ऑफलाइन के लिए नहीं है। हार्डवेयर के लिए हम कोड चेंज कर देंगे, ये आई टू सी लाइब्रेरी काम करेगा, ठीक है। ओके, तो सिर्फ एक बार मैसेज को, मतलब पहले तो एरर खाया, अच्छा ये सब तो नहीं चाहिए मुझे, फिर भी देख लेते हैं। ये तो आ रहा, ठीक है, आ गया आ गया, वो तो आता ही कोड। इस एडाफ्रूट लाइब्रेरी जो है ऑनलाइन में ही सिर्फ काम करता है, आई टू सी में। ऑफलाइन के लिए वो लिक्विड क्रिस्टल जो था अंडरस्कोर आई टू सी वही काम करेगा। तो कोड में क्या चेंजेस करना है, सब तो पहले वाला ही है, बाद बाकी तो हम लोग को आता ही है, इसलिए हम पहले से जो लिखा हुआ है तो हम इसलिए इसको लिख देते हैं कीपैड, कीपैड, ठीक है। और कुछ लिखना है क्या? LCD dot set cursor, LCD dot print जैसे सीखे हैं वैसे ही। तो सेट गोई तो इसमें कीपैड का कोई कोडिंग नहीं है अभी है। अभी तक सेट गोई मतलब कीपैड का कोई कोडिंग नहीं है, ठीक है, एक बार रन कराइए। आ रहा है, काम कर रहा जैसा
তাতে তো করে লাগল।
একদম এবার করব। ওটা তো রেডিমেড দরকার নেই, ওটা তো আমি নিজেই কোডিং। বললো কি আচ্ছা ওটার জন্য আমরা কি করব? ওটার জন্য হ্যাশ ইনক্লুড, ওটাও একটা library, keypad dot H, keypad dot H, okay सही है। उसके बाद उसके बाद कीपैड क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे, कीपैड क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे, नाम क्या देंगे, कुछ भी नाम दे दीजिए ना, मुझे क्या है, जिसके अंदर बहुत कुछ पास कराना पड़ेगा। क्यों कि इसका रो वाला पिन किस किस पिन से कनेक्टेड है, कॉलम वाला पिन किस से किस से कनेक्टेड है, किस बटन पे क्या दिखाना चाहते हैं, ये तो हम बोले फॉल्स है सब, ये बेकार है, ये तो सिर्फ सुंदर से दिखावा के लिए है, तो ये सब तो कोई काम का नहीं है। तो बोला ओके, तब हमको क्या करना पड़ेगा कीपैड के लिए, सबसे पहले एक एरे लेना पड़ेगा। ओके, ए नाम का एरे, ए नाम मत लीजिए, रो नाम का एरे फोर। तो रो पिन कौन से कौन से पिन से कनेक्टेड है, two comma three comma four comma five, int column वो भी कितना फोर। अगर आपको मान लीजिए तीन ही पिन चाहिए कॉलम वाला, तो आप कॉलम को तीन ले लीजिएगा, रो को या तो तीन ले लीजिएगा। अच्छा ठीक है, सिक्स सेवन एट और नाइन। तो सबसे पहले number of row number of column, तो उसको भी हम नंबर ऑफ रो को भी हम इसी में ले लेते हैं। तो row is equals to four comma देखिए columns is equals to four, और कुछ बोला ना, हो गया। और मुझे एक चीज चाहिए, वो है एक कि दिखाना क्या चाहते हैं, तो दिखाना चाहते हैं डेटा, तो कुछ भी हम एरे का नाम दे देते हैं, ए नाम का एरे, जिसमें row column is equals to क्या दिखाना चाहते हैं वो, तो फर्स्ट रो में दिखाना चाहते हैं, बोला इंटीजर मत लीजिए, या तो कैरेक्टर ले लीजिए, या तो या तो कैरेक्टर ले लीजिए, कैरेक्टर टाइप एरे। तो पहले क्या दिखाना चाहते हैं वन, देन क्या दिखाना चाहते हैं टू, देन क्या दिखाना चाहते हैं थ्री, देन दिखाना चाहते हैं ए कॉमा। हम वहां पे अगर चेंज कर देंगे तो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा, कॉमा चेंज कॉमा चेंज, ठीक है। तो फर्स्ट में ठीक है four five six B seven eight nine and C.
और क्या बचा जी? ओ star zero hash secured password वासवर्ड जब लगाते हैं तब डी बोला हो गया। और कुछ? बोला ना। अब इसको इसके अंदर पास करा दीजिए। तो बोला first make make key map spelling बाद में हम लिखते हैं। मैप ए को पास करा दीजिए, मतलब कहाँ पे क्या लिखना है? Okay, row array row column array और नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स। आप डायरेक्टली फोर फोर भी लिख सकते हो, मैंने इतना कुछ पास कराना पड़ता है। तो मुझे कहाँ पे क्या दिखाना चाहते हैं, अब इसमें गलती कहाँ पे हो सकता है मेरा, कि ये बड़ा होगा, एम बड़ा होगा, तो बोला ठीक है। अब हम गूगल में मारेंगे keypad interfacing, keypad interfacing with Arduino. कोई भी एगो कोड से मुझे फोर क्रॉस फोर हो, थ्री क्रॉस, उससे मुझे लेना देना नहीं है। मुझे मतलब है बस कैसे कनेक्शन करना है, एक काम कैसे करता है वो, ठीक है। तो रो बटन कॉलम बटन, बोला ठीक है। मुझे क्या करना है, बस आर्डिनो से कैसे कनेक्शन करना है और कोड, मतलब कोड के लिए कीपैड डॉट एच, के बड़ा है तो कीपैड डॉट एच, बस यही सब छोटे छोटे चीज़ें, कीपैड ठीक ही तो लिखे हैं, हाँ ठीक है। नंबर ऑफ रोज कितना है, नंबर ऑफ कॉलम्स कितना है, ठीक है, कहाँ पे क्या दिखाना चाहते हैं ऑलरेडी लिखा हुआ है, ठीक है, okay. Number of rows, number of columns, कौन कौन से पिन से कनेक्टेड है, मेक की मैप का के बड़ा है, एम छोटा है। उसके बाद कौन सा एरे का नाम, फिर से एरे का नाम, नंबर ऑफ कॉलम्स, कॉलम्स का नाम, बस सही है तब तो। तो कीपैड क्लास का एक ऑब्जेक्ट जिसके अंदर कीपैड के ब्रैकेट के अंदर, कीपैड ब्रैकेट के अंदर सब लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पे एक गलती है, is equals to keypad bracket के अंदर मेक की मैप और कुछ नहीं। तो बोला गया फिर से वापस, पहला वाला क्या है, एरे का नाम, दूसरा वाला क्या है, पिंस, कौन कौन से पिंस से कनेक्टेड है, ठीक है, दूसरा वाला कौन से कौन से कलम से कनेक्टेड है, नंबर ऑफ रोज कितना है, नंबर ऑफ कॉलम्स कितना है, जो लिखा हुआ है वही लिखा है, ठीक है। लेकिन इससे तो हमको कोई फायदा नहीं है, हम चाहते हैं कि कीपैड में जो भी दबाएं वो एलसीडी में लिखा है, ठीक है। तो अब इफ इफ ठीक है, क्या करना है, एक कैरेक्टर टाइप एरे लेना है, कैरेक्टर टाइप एरे लेना है, C H is equals to क्या लिखना है, गेट की फ्रॉम की। बोला ये की क्या है, की इसका नाम है, ठीक है, गेट की फ्रॉम की, तो ये गेट की क्या है, फंक्शन है। तो कीपैड के अंदर, ठीक है, एक बार फिर भी हम श्योरिटी नहीं है, कीपैड के अंदर तो की के अंदर गेट की है, ओके, ये डॉट लगा के ही करना पड़ेगा।
एक मिनट, की के अंदर गेट की, ये थोड़ा सा अंदर क्यों, अंतर क्यों दिख रहा मेरे, ठीक है। तो गेट की नाम का फंक्शन है, की लाइब्रेरी के अंदर गेट की नाम का फंक्शन है, जो भी कैरेक्टर हम प्रेस करेंगे उसको एलसीडी में लिखो, तो एलसीडी डॉट राइट क्या चीज, सी एच। बोला और कुछ करना है, बोला ना, एक सेकंड का डिले। बोला ये, ये क्यों, क्योंकि इंसान को बटन दबा के छोड़ने में तो टाइम लगता है, नहीं तो ये तो फट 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 लिख देगा। तो LCD dot set cursor, cursor को लिखने से पहले एलसीडी को सबसे पहले क्लियर कीजिए। वो सब पुराना कोड ही है, मैंने आपका नया में क्या है, खाली लाइब्रेरी का नाम और ये थोड़ा लिखने का तरीका, अब बैकलाइट को ऑन करने का तरीका, ये बस इतना ही नया है, वरना जो हम लोग नॉर्मल एलसीडी में पढ़े थे सेम ही चीज़ है, ठीक है। पहले तो एरर खा गया, क्या चीज़ है, और सेमी कोलन मिसिंग है क्या, नहीं ठीक ही तो है। No matching function in keypad, okay फिर से वापस, हम्म, कीपैड ठीक है, हम्म, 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 हम्म। कीपैड का के बड़ा है, के अंदर मेक की मैप, मेक की मैप एरे का नाम, ठीक है। कीपैड के अंदर कीपैड स्पेलिंग क्यों गलती है दिखा रहा, छोड़िए नहीं आ रहा काम, कुछ और कहीं गलती किए होंगे या कोडे गलत होगा। कीपैड डॉट एच नाम, एरे का नाम, सब कुछ ठीक है। कीपैड के अंदर मेक की मैप सब तो ठीक ही है। मेक की मैप, मेक का एम छोटा, की का के बड़ा, एम छोटा, बाद बाकी सब तो ठीक ही है। Keypad dot key, key dot get key, get key का के बड़ा है। एरर तो मार रहा है कहाँ कहाँ, यहाँ पे तो मार नहीं रहा है, मार रहा है इन दोनों जगह पे। अच्छा पहले इस लाइन को हटाते हैं तो उसके बाद, और इसको भी लाइन को हटा देते हैं। क्या एरर मार रहा है क्या? न-, नहीं मार रहा, मतलब गलती वहाँ पे है ही नहीं। गलती तब कहाँ पे है, इस जगह पे है। पहले इतना दूर तक तो फिर से ऑन करके एरर मार रहा है, मतलब इस लाइन में गलती है, ठीक है।
मुझे डाउट हो गया क्या, ठीक है, के मुझे लगता है नहीं है कि के बड़ा होता है, मुझे डाउट ही है। नहीं, कीपैड तो बड़ा ही होगा, हाँ। कीपैड क्लास के अंदर, कीपैड क्लास के अंदर मुझे लगता है कि ये भी एक गलती हो सकता है, एक एक गलती ये हो क्योंकि हम इंटीजर टाइप एरे लिए हैं, यहाँ पे लिया है बाइट टाइप एरे, इसमें भी बाइट, इसमें भी बाइट, बाइट। ये गलती ये हो सकता है कि एरे के अंदर मुझे byte type array, byte type array एक बार फिर से पास कराइए, ले लिया, मतलब गलती वहां पे था, इंटीजर टाइप एरे पास नहीं करेगा, ठीक है। फिर से रन कराइए, मैंने कहाँ गलती था यहाँ पे, इस इस सब में नहीं, मेनली गलती था इसमें, बाइट टाइप एरे, ठीक है। तो बाइट टाइप एरे बस ये मतलब आपका ये ये जो एरे लेना है वो नॉर्मली आपका नॉर्मल एरे लेगा नहीं, ठीक है। अब अपना कोड मतलब बड़ा झमेला है तो अंडू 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 भी लेने का जरूरत नहीं है, कोई बात नहीं। If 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 C H, ठीक है, या character C H is equals to key dot get get key, ठीक है, तो एल सी डी डॉट क्या चीज करना है, राइट सी एच और डिले एक हजार मिली सेकेंड, ठीक है। फिर से एरर खाया, कांस्टेंट नहीं दे सकते, ठीक, लेकिन लिखा तो गया, परफेक्ट, काम कर रहा, बटन तो टिपा रहा है, बस अब थोड़ा सुंदर से, लेकिन वो गलती क्यों है, क्योंकि एलसीडी को क्लियर कर दिए हैं। एक ही जगह पे क्यों लिखा रहा? अच्छा इसको ऊपर करना होगा, वन टू three four five six seven eight nine zero star hash A B C. Interesting है ना? तो हम लोग कीपैड भी बहुत ही अच्छे से सीख गए, ठीक है। मैंने बहुत बड़ा कोड भी नहीं है, खाली हाँ ये है कि जो यहाँ पे कोड है वो काम नहीं आने वाला आपको, सिमुलेटर में खाली काम आएगा, प्रैक्टिकल में वो आई टू सी करके कोडिंग तो करना पड़ेगा। सेम सब सब सेम।